नमस्कार दोस्तो स्वागत है अब सभी का एक बार फिर से हमारी आज की इस वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में जानेंगे कि ऐसी कौन सी भविश्यवानिया है जो कहती है पीए मोदी के शासिनकाल में भारत का नक्षा बदल जाएगा दोस्तो 2024 की शुरुवात में देखिए महज दो महीने बचे हैं लेकिन उससे पहले भविश्यवानी करने का जो सिल्सिला है अरंब हो चुका है देखा जाए तो देखिए भविश्यवानी का एक अपना ही तेहास राय दुनिया भर के भविश्यवक्ताओं के अलावा धरम ग्रंथों में मौजूद भविश्यवानीों को समय के साथ सत्य होते हुए हर किसी ने देखा है और शायद यही वज़ा है कि आज के दौर में भी भविश्यवानी खंगाली जाती है वर्तमान की घटनाओ को भविश्यवानी से जोड़ा जाता है और जब भविश्यवानी हकीकत का रूप ले लेती है तो इन पर यकीन करने का भी मन करता है अब देखे ना दुनिया पहले से ही रूस और युक्रेन के बीच छिड़े युद्ध को जेल रही है और उपर से इसराइल और हमास के बीच का भीशन जंग ने अब पूरी दुनिया को एक तरह से विश्वयुद्ध के मुहाने पर खड़ा कर दिया है दोस्तो गाजा में नरसा हार हो रहा है हवाई हमले के बादब जमीन पर आर पार की लड़ाई लड़ी जा रही है दो गुटों में बटी दुनिया किसी भी वक्त विश्वयुद्ध की चपेट में आ सकती है नो डाउट और जिसकी भविश्यवानी 450 साल पहले फ्रांस के भविश्य वक्ता कर चुके थे इसराइल और फिलिस्तीन के बीच आज जो कुछ भी हो रहा है उसका जिक्र ना सिर्फ माइकल नौस्ट्राडेमस की लिखी किताब दपरी फेस में मिलता है और अब तो ना सिर्फ ना सिर्दा बलकी बुलगेरिया के बाबा वेंगा और भविश्य मलिक के हवाले से संत अच्छतानंद दास महराजदी तवारा भी बोली गई है दोस्तों कई बातों को अब तक देखा जा रहा है और पढ़ा जा रहा है और ऐसे में आने वाला समय भारत की कैसी तस्वीर दिखाएगा 2024 में ऐसा क्या होगा जो भारत को हमेशा के लिए बदल कर रख देगा और बदलते भारत के आगे क्या दुनिया टिक पाएगी अलग-अलग देश की सत्ता क्या एक हो जाएगी प्राकृती आप दाओं का अब कैसा रोदर रूप हमें देखने को मिलेगा ऐसा क्या-क्या होने वाला है जिसकी संभावना अभी से जताई जा रही है इसको लेकर सोशल मीडिया पर देखिए नॉस्ट्राडेमिस और संत अचिता नंददास महराज के नाम पर किस प्रकार की भविश्यवानी इस वक्त सबसे ज़्यादा वारल हो रही है मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले देखिए नॉस्ट्राडेमिस की भविश्यवानियों के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि 2024 में अब तक का सबसे बड़ा भुकम आ सकता है कुछ देशों में विद्रो और ग्रह युद्ध हो सकता है एक भीशन बाड से दुनिया में तबाही मत सकती है यहां तक की अंतरिक्ष से भी आक्रमन की संभावना है और साल के आखिर तक एक विशाल धूम के तु प्रिथवी के करीब आएगा अब देखिए दोस्तों 2024 में भारत की तस्वीर कैसी होगी इसको लेकर नॉस्ट्राडेमिस की भविश्यवानि ये कहती है कि भारत में कुछ ऐसी खोज होने वाली है जो इंसानी जीवन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी हो सकता है कि भविश्य की घटित होने वाली चीजों को पहले इंसान जान ले 2024 की आखिर में रहसमें लोगों का आगमन हो सकता है कह रहे हैं कि हिमाले में तपस्या करें ऐसे संतों का आगमन होने वाला है जो हजारों वर्षों से जीवित हैं और इसी साल भारत अंतरिक्ष में अपनी एक सत्ता कायम करने में भी काम्याब होगा दोस्तों 2024 में दुनिया बहुत ही बड़े युग परिवर्तन से गुजरेगी और इस दौर में भारत से एक मुक्ती दाता आएगा जिसकी बात सभी मानेंगे और शायद वही दुनिया का समराठ होगा इसके अलावा देखिए नौस्ट्रडेमिस के हवाले से एक भविश्यवानी का जिक्र हमेशा मिलता है आपने भी सुना होगा जिसमें कहा जाता है कि महान सितारा साथ दिन तक जलेगा एक बादल से निकलेंगे दो सूरज एक बड़ा कुता रोएगा सारी रात हलाकि देखिए ये भविश्यवानी किस देश के संधर्ब में है किताब में नौस्ट्रडेमिस ने लिखी है इसका पता अब तक कोई भी नहीं लगा पाया नॉस्ट्रडेमिस के अलावा बाबा वेंगा नाम लेकर इस बात की भविश्यवानी की जा रही है कि जल्दी चीन दुनिया की महाशक्ती बनेगा अब दोस्तों 2024 में धर्ती में आए बदलाव से मौसम प्रभावित होगा जिसके कारण ताप मान में परिवर्तन होगा और जिसके चलते ठंडी जगा गरम हो जाएंगी और गरम जगा ठंडी हो जाएंगी ग्लेशियर के ग्लेशियर पे घलने लगेंगे जिस समुद्र किनारे शहर जो है वो जल्मगन हो जाएंगे अब देखिए आज की डेट में एक नाम ऐसा है जिनने भारत का नौस्ट्रडेमिस भी कहा जाता है दोस्तों बात करें संथ अच्चतानंद्दास महाराज जी की जगत के नात प्रभू जगनात की धरती यानि की पुरी में जन में संथ अच्चतानंद्दास महाराज एक ऐसे महात्मा हुए हैं जिनोंने अपने तप और योग शक्ती के बल भविश्य मलिक पुरान की रचना कहा जाता है कि धर्ती तीन चर्णों से गुजरेगी, सबसे पहले काल कांत होगा, फिर महाविनाश होगा और उसके बाद एक नए युग का रंभ होगा और कहते हैं कि जैसे ही शनी मीन राशी में प्रवेश करेंगे, भारत पर संकट के बादल मंडराने लगेंगे, किसान खेती करना छोड़ देगा, जंगली जानवर अचानक से शहर और गाउं पर अपना हमला शुरू कर देंगे, आसमान में ऐसा प्रतीत होता है, दो सूरे नि इंसानी नरसाहार ऐसा होगा कि विश्व की जो जनसंख्या है, वो चुरासी करोड रह जाएगी, तो दो हजार पच्चिस के बाद का समय, एक विभिशकों के समान होगा, वहीं लोग बचेंगे, जो सत्य और धर्म के मार्ग पर चलेंगे, ऐसा सब कुछ संत अचितानन दा इस सब कहा जाता है, दोस्तों सोशल मीडिया में अब देखिए नौस्ट्रडमस बाबा वेंगा और संत अधास महाराज जी की इन भविश्वाने की पुष्टी करना देखी बहुत ही जादा मुश्किल है, क्योंकि देखिए ये सारे की सारी बाते सोशल मीडिया से उठाई विश्शग्यों ने तो अपने-अपने हिसाब से भविश्य वक्ताओं की भविश्वाने की व्याक्या की है, अब इन में देखिए कितनी सच्चाई मिलती है कोई नहीं जानता, लेकिन देखिए इनको सच होने की संभावना से भी हम इंकार नहीं कर सकते, क्योंकि कोरोना जैसी आपदा जो हम लोगों ने देखी है, हमने कभी उसकी कलपना भी नहीं की थी, लेकिन हमारे साथ वो सब हुआ, और जिस तरह से दुनिया इस वक्त विश्व युद्ध के मुहाने पर खड़ी है, इसकी भी कलपना किसी नहीं की थी, लेकिन हो रहा है, तो ये सारी चीज पर जोनों की रोशनी चलिए गई थी, अगस्त 1996 में मौत हो गई थी, अपनी मौत से पहले बाबा वेंगा ने भविश्वांई करती थी, बाबा वेंगा ने साल 2003 के लिए कई भविश्यवानिया की थी जो सच साबित हो चुकी है बाबा वेंगा ने 2024 को लेकर कई खतरनाक भविश्यवानिया की भारत के लिए बाबा वेंगा की बे मौसम बरसात वाली भविश्यवानी सच साबित हो चुकी है इस साल मार्च और एपरिल में बहुत जादा बारिश देख बाबा वेंगा ने सौर तुफान की भविश्यवानी भी सच साबित हो चुकी है। वैज्ञानिकों ने सूरे में पृत्वी से करीब 20 गुना बड़ा छेद खोज निकाला और इससे निकले विकिरन का खतरनाक प्रभाव भी देखा गया। नए स्त्रोत खोज रहे हैं। और ऐसे में दोस्तो भविश्यवानी को लेकर आप क्या सोचते हैं? क्या इनमें कहीं सच्चाई है? और समय के साथ क्या ये भविश्यवानी हकीकत बनती है? कॉमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। इसी के साथ अगर आपको वीडियो पसंद चुमें मा वीडियो